Hello Everyone, Welcome to Law Classroom आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं MP Land Revenue Code की वीडियो लेक्चर सीरीज इस वीडियो लेक्चर सीरीज में हम कोशिश करेंगे कि MP Land Revenue Code के हर चेप्टर, हर सेक्षिन, हर सेक्षिन के प्रोवीजों को आपको एक एजी लेंगे में समझाने की कोशिश करें इस पर्टिकलर वीडियो में हम MP Land Revenue Code की बेसिक को क्लियर करने की कोशिश करेंगे तो जब भी हम कोई नया सब्जेक्ट स्टार्ट करने हैं तो हमें तीन कोईस्टिन का आंसर बहुत अच्छी तरीके से पता होना चाहिए अगर हमें उसका बेस क्लियर करना है तो सबसे पहले हैं कि Land Revenue Actually में होता क्या है दूसरा कि Land Revenue Code क्यों बनाया गया है और तीसरा कि Land Revenue किसे पे करना पड़ता है और इसी कौन सी проис है जो ये Land Revenue Code recover करने के लिए वसूल करने के लिए authorized है तो सबसे पहले questions से deal करते हैं कि Land Revenue होता क्या है तो इसका अंसर देगा हमें दो सेक्षिन सब्सक्राइब करें तो प्लीज उसे खोल के साथ में पढ़ सकते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि जित्ती भी लैंड है मध्यप्रदीश में उसका एक ही ओनर है वो है स्टेट गवर्मेंट और हम चो सिटेजन है नागरिक है हम स्टेट गवर्मेंट से लैंड को होल्ड करते हैं कवायर करते हैं लेते हैं तो जब भी हम स्टेट गवर्मेंट से लैंड को होल्ड करते हैं तो हमें बतले में स्टेट गवर्मेंट और कुछ देना पढ़ता है उसे हम क्या बोलते हैं Land Revenue इस section को हम जब chapter पढ़ेंगे तो detail में इसको section 57 को हम और पढ़ेंगे दूसरा section, section आता है section 2 M1 जो कि हमें बताया कर definition Land Revenue की तो इसकी definition बोलती है कि All money payable to state government for holding land तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर हम state government से कोई land को hold करते हैं और उसके बदले में जो हम पैसा देते हैं उसे हम बोलते हैं Land Revenue बढ़ते हैं second question की तरफ कि ये Land Revenue Code क्यों लागू किया गया है तो हमारा second question था कि Land Revenue Code आखिर लागू क्यों हुआ है तो 1959 के पहले ये होता था कि हमारे मध्यप्रदेश में Land Revenue से लेटेड बहुत सारे laws थे हर रीजन का एक अलग law तो बहुत confusion होता था कि एक particular person कौन से laws से deal करेगा कौन सा laws के उपार लागू होगा तो इन confusion को दूर करने के लिए Land Revenue Code लाना पड़ा इसका preamber हमें objective बताएगा कि Land Revenue Code आखर लागू क्यों हुआ तो यह इसका preamber बहुता है कि to consolidate and amend law relating to Land Revenue तो जिते भी Land Revenue से लेटेड लाओ है उसको consolidate करना consolidate का मतलब यह होता है कि बहुत सारे laws है Land Revenue से लेटेड उनको combine करके एक law बना देना, एक code बना गया फिर दूसरी चीज कि revenue officers की क्या-क्या powers होंगी क्या कौन सी शक्तियां होगी revenue officers के पास तो section 11 के इंदर हम पढ़ेंगे 1919 प्रकार के revenue officer उनकी क्या power होंगी हमें कौन बताता है Land Revenue Code तीसरी चीज, कि जिते भी holder है Land के, उनकी क्या rights होंगी और उनकी क्या liabilities होंगी, क्या अधिकार होंगी और क्या धायत होंगी, यह हमें कौन बताएगा Land Revenue Code और आखिर में जिते भी agriculture 10 years है, मतलब कि बहुत जो person agriculture purpose के लिए Land को hold करते हैं, उनकी क्या rights होंगी और क्या liabilities होंगी, यह हमें Land Revenue Code बताता है तो इन चारों चीजों से related Land Revenue Code करता है law को consolidate करता है और amend करता है तो यह हो क्या हमारा objective फिर prelims के हिसाब से question आता है कि Land Revenue Code को President ने कौनसे date को assent दियो थी तो यह है 15 September 1959% मिली थी और फिर दूसरा question आता है कि Land Revenue Code कबसे लागू हो गया कबसे enforcement आ गया उसके enforcement date पूछ ली जाती है तो हमें याद रखना है 2nd October महत्मा गांधी का happy birthday तो 2nd October को लागू हो गया अब बढ़ते हैं हमारे तीसरी question की तरफ कि Land Revenue Code कौनसी situation में और कौनसे कौनसे लोग के उपर लागू होता है अब बढ़ते हैं हमारे तीसरी question की तरफ कि Land Revenue Code कहां पर और किन के लोग के उपर लागू होता तो इसका answer देता है section 1 यह बोलता है कि Land Revenue Code जो है संपून मध्य प्रदेश में लागू होता पर इसका एक अपवाद है कि अगर किसी land को Indian Forest Act 1927 के द्वारा reserved यह protected घोशित कर दिया गया है तो ऐसे एरिया के उपर यह Land Revenue Code जो है वह अपलाए नहीं करता पर इसके लिए exception है कि चार प्रदार के ऐसे provisions दिए गया है section 1 के अंदर जो इन reserved यह protected एरे के उपर लागू हों तो सबसे पहले आता है liability of payment of Land Revenue Land Revenue Pay करने का दायत वह जो की section 58 137 और 159 के अंदर दिया है वह in reserved protected area के उपर लागू होगा दूसरा assessment of Land Revenue, Land Revenue को नरधारत करना, इन provisions के अंदर यह इन पर लागू हो जाएगा section 58, 59 A, 59 B, 72 73, तीसरा आता है realization of Land Revenue कि Land Revenue वह कैसे recover किया जाए, वसूल किया जाए, इसके जो procedure है, provision जो दिया गया section 147 के अंदर यह थी areas के उपर लागू हो जाएगे और इन तीनों से related जो भी ancillary अनुसांखे provisions है, वह भी इन पर लागू हो जाएगे अब इसके बाद ऐसे person, जो land को hold करते हैं, इन दिये गए following purpose के लिए हर purpose का एक अलग rate होता है उस rate के साब से उसका land revenue दाएक किया जाता है, तो यह सारे purpose है, सब सब पहला आता है agriculture purpose, अगर आप agriculture purpose के लिए land को use कर रहे है तो आप land revenue pay करने के लिए liable, दूसरा आता है dwelling house आप residential purpose के लिए अगर को land को acquire करते हैं तो भी आपको land revenue pay करना है फिर आते हैं following purposes पहला आता है commercial, दूसरा agriculture और तीसरा industrial purpose अगर आप इन तीन purpose के लिए land को hold करते हैं तो भी आप land revenue pay करने के लिए liable होगे, तो guys यह अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप free होके बिल्कुल comment section में नीचे question पूछ सकते हैं और लगबग हमने अपना chapter 1 ख़दम कर दिया है, उसका section 2 जो definition से deal करता है उसे हम एक separate video में समझेंगे, और next video में हम बात करेंगे chapter 3 की जो बात करता है board of revenue की राजस मंडल के बारे में, so guys next video तक, good bye